नमस्कार ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। सेल कंपनियों के खिलाफ सरकार और आक्रामक और सख्त रुख अपनाने जा रही है। करीब 25 से 30 फीसदी भारतीय कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा सकता है। यह कार्रवाई उन कंपनियों के खिलाफ होगी जिनका टर्नओवर पिछले दो साल में शून्य रहा है। ऐसे कंपनियां जो 90 लाख की इन्वेस्टमेंट पर 1500 करोड़ की प्रॉपर्टी खड़ी कर लें, जैसा कि नैशनल हारल्ड केस में हुआ, वो तो बंद होनी ही चाहिए। सूत्रों ने कहा कि ministry of corporate affairs companies act की धारा 248 के प्रावधानों को इस्तेमाल करने की योजना बना रही है। इसके तहत लगातार दो साल से निष्क्रिय डोरमेंट कंपनियों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, भले ही उन्होंने रिटर्न फाइल करने की अनिवार्यता का पालन किया हो। नाम नहीं छपने की शर्त पर सूत्र ने बताया, यह कानून सरकार को कुछ प्रावधानों के तहत कंपनियों को बंद करने का अधिकार देता है। यदि आपने दो साल तक कोई कारोबार नहीं किया है तो ज़रूर कोई कारण है। कानून के मुताबिक सरकार को ऐसी कंपनियों और उनके डायरेक्टर को नोटिस देना होता है जिस पर 30 दिनों के अंदर जवाब दाखिल करने को कहा जाता है। कंपनीज एक्ट के प्रावधानों के मुताबिक यदि कोई कंपनी गठन के एक साल के भीतर कारोबार शुरू नहीं करती या 180 दिनों के भीतर कैपिटल सब्सक्रिप्शन नहीं बनाया गया या फिर दो साल तक कोई कारोबार नहीं होता तो सरकार कंपनी का नाम रजिस्टर से हटा सकती है। अभी तक सरकार रिटर्न फाइल नहीं करने वाली दो दशमलव दो पाँच लाख कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द कर चुकी है। अब सरकार लाखों कंपनियों को कोई कारोबार नहीं करने की वजह से बंद कर सकती है। ऐसी कंपनियों की संख्या कितनी है, इसका सटीक आंकड़ा तो उपलब्ध नहीं है, लेकिन सूत्रों के मुताबिक यह संख्या तीन से चार लाख तक हो सकती है। दिसंबर 2017 तक 17 लाख से अधिक कंपनियां देश में पंजीकृत थी, जिनमें से 11.4 लाख सक्रिय है। सक्रिय में वह कंपनियां भी शामिल है जिन्होंने दो या इससे अधिक साल से कोई कारोबार नहीं किया है।
For more information, log on to www.glibs.in.